Jai Hind, नमस्कार, मैं हूं अजय। आज मैं आपको जो खेत वाली सागवान होती है उस लकड़ी के छः बाई छः के जो है बोटे दिखा रहा हूँ, समझ लीजिए एक हिसाब से, और इनका क्या घन फीट price है और ये लकड़ी जो है कैसी होती है अपनी marandiwood pinewood से ये कितनी अच्छी होती है नहीं होती, सारी detail बातें आपसे शेयर करूँगा। मैं फर्नीचर जुड़ी complete knowledge देता हूँ, अगर आप चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़्यादा मोटाई का पेड़ नहीं था, ये कम ही मोटाई का पेड़ था और ये खेत वाली सागवान है। और खेत वाली सागवान में भाई कच्चा माल आपको बहुत ज़्यादा मिलता है, मान के चलिए कि साठ परसेंट चालीस परसेंट तक का आपको कच्चा माल मिलता है। तो कच्चा माल खेत वाली सागवान में अगर आपको मिलता है तो आपको डरने की बात नहीं है। सागवान में कोई भी खेत वाली सागवान हो या निगम हो या बर्मातीक हो, कच्चा माल सागवान का कभी भी ख़राब नहीं होता है इतनी जल्दी। हाँ, शीशम वगैरह सिरसा वगैरह आप अगर यूज़ कर रहे हैं आप तो शीशम और सिरसा का कच्चा माल यूज मत करिएगा, वो बहुत जल्दी सड़ जाता है, दो तीन साल में वो ख़राब हो जाएगा। तो शीशम में अगर जाना है तो आपको पक्का माल पूरा यूज करना पड़ेगा 99% तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो खेत वाली सागवान है वो उनके पाए बनाए जा रहे हैं। ये एक्चुअली रेलिंग के काम आएंगे, जो छत की रेलिंग है, जो जीने की रेलिंग है, उसके लिए पाए बनाए जा रहे हैं। तो यहाँ पे इसका जो घन फीट price है वो तेरह सौ से चौदह सौ रुपये घन फीट में आपको इतना जो है बोटे वाला माल आपको मिल जाता है। सिरवा के आप जो है मान के चलिए कि पंद्रह सौ रुपये घन फीट के हिसाब से ये माल आपको पड़ेगा। तो ये जो है ये आपकी pinewood से, ये आपकी marandiwood से लाख गुना अच्छी लकड़ी है और इसी रेट में आपको pinewood और marandiwood मिलती है। इसीलिए मैं कहता हूँ भाई अगर आप अपने घर का डोर बनवा रहे हैं तो खेत वाली सागवान लेके डोर बनवा लीजिए। pinewood के रेट में, marandiwood के रेट में आपके सागवान के डोर बन जाएंगे। और जो सागवान की क्वालिटी है वो कोई भी लकड़ी आपको नहीं दे सकती है, सिर्फ शीशम वुड के सिवा और कोई भी लकड़ी ऐसी नहीं है जो इसके मुकाबले कंपेयर कर सके, इससे उसकी कंपेयर हो सके। इसलिए मैं कहता हूँ भाई सागवान की लकड़ी यूज़ करिए। अगर आपके पास बजट नहीं है, अगर आपके पास pinewood marandiwood का बजट है सिर्फ, तो उसी रेट में तो मैं बता रहा हूँ आपको, आपको उसी रेट में इसको यूज करना है। और इसको यूज करने से पहले ये लकड़ी को 95% तक सुखा लीजिएगा, क्योंकि इनमें गांठें बहुत पास-पास होती हैं, कच्चा माल ज़्यादा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गांठें कितनी पास-पास है जो बोटा रखा है, तो ये इसकी वजह से लकड़ी टेढ़ी होती है। अब ये लकड़ी टेढ़ी इसलिए होती है कि सूखी नहीं होती है, इसलिए जब ये लकड़ी सूख जाएगी तो गांठें चाहे जितनी पास में हो, लकड़ी फिर जो है कोई दिक्कत नहीं करेगी। लकड़ी सूख जाने के बाद ये टेढ़ी मेढ़ी नहीं होगी। इसलिए मैं कहता हूँ 95% तक अगर खेत वाली सागवान में आप काम करवा लें, सुखा लीजिए, उसके बाद अपना काम करवाए, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और जितना कि pinewood marandiwood चलती है उनसे चार गुना ज़्यादा इनकी लाइफ होती है। अगर पानी वगैरह pinewood या marandiwood में पड़ रहा है परमानेंट, तो मान के चलिए चार से पाँच साल में वो लकड़ी पाँच से छः सात साल में ख़राब हो जाती है। बट इसमें ऐसा नहीं होता है, सागवान की लकड़ी पानी भी पड़ता है तब भी बहुत ज़्यादा इनकी लाइफ रहती है और आपको अच्छा खासा आपका पैसा आधा कर देती हैं।
इसलिए मैं फर्नीचर जुड़ी कंप्लीट नॉलेज देता हूँ कि आपके घर का कोई भी फर्नीचर का काम हो रहा है या आप पैसा लगा रहे हैं, अपनी मेहनत की कमाई लगा रहे हैं, तो आपकी पैसा बर्बाद ना हो भाई। अगर खेत वाली सागवान की आप डोर बनवा रहे हैं दिल्हे वाले, तो आपको सत्रह सौ रुपये घन फीट के हिसाब से प्राइस मिलता है, क्योंकि चौड़ा माल होता है तो महंगा होता है थोड़ा सा। तो मिलता हूँ किसी नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए Jai Hind Jai Bharat.